नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि Bank Nifty कल 19 अक्टूबर के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं आज मार्केट ने कहां पे कामकाज किया और मार्केट में आज क्या चीज़ें हुई। दोस्तों, मार्केट ने हमें आज एक गैप अप ओपनिंग दी तकरीबन 40,250 लेवल के आसपास। जैसे मैंने कल आपको कहा था कि मार्केट के अंदर 300 पॉइंट के आसपास एक गैप अप एक्सपेक्टेड है, मार्केट ने वैसा ही किया। पहले ही पाँच मिनट में मार्केट ने गैप अप देने के बाद हमें यहाँ पहले ही पाँच मिनट में मार्केट ने गैप अप ओपन होते ही 40,350 का लेवल दोस्तों यहाँ पर छू लिया। दोस्तों, इसी लेवल पर मार्केट में रिजेक्शन आई और रिजेक्शन आते ही मार्केट में नीचे की तरफ यहाँ पर एक हमें रुख देखने को मिला। 40,135 मार्केट ने अपना लो लगाया। इसी लेवल पर दोस्तों मार्केट के अंदर फिर से एक बाइंग आई। एक ही कैंडल ने मार्केट को ऊपर ले दिया और उसके बाद मार्केट ने एक पुल बैक लेते हुए 40,350 का लेवल दोबारा छूने की कोशिश की। दोस्तों, फिर इसी लेवल से मार्केट को फिर रिजेक्शन मिली। रिजेक्शन मिलने के बाद मार्केट फिर यहां पर नीचे आई तकरीबन 40,200 लेवल के आसपास। फिर इसी लेवल पर मार्केट ने एक दोबारा से पुल बैक लिया और पुल बैक लेते हुए यहाँ पर 40,420 इस लेवल के आसपास अपने दिन का हाई लगाया। अब दोस्तों ध्यान से आप देखने की चीज़ आपको ये नज़र आएगी Bank Nifty के अंदर कि Bank Nifty आज एक क्लियर कट डायरेक्शन किसी भी साइड मार्केट में देने को तैयार नहीं था। अगर आप ध्यान से देखेंगे मार्केट ने तकरीबन अपना काफ़ी समय, जैसे कि ये, ये एक जोन, ये एक अपने लिए जोन, ये, सो इन जोन्स के अंदर मार्केट ने काफ़ी यहां पर अपना टाइम लगाया। अब दो बजे के बाद मार्केट में फिर एक पुल बैक आया। पुल बैक लेने के बाद मार्केट फिर यहाँ पर साइडवेज गई और 40,318 पे हमें दिन की क्लोजिंग मिली है। पूरे दिन की अगर आप रेंज देखेंगे Bank Nifty की, तो पूरी अगर आप यहाँ से कैलकुलेट करके देखेंगे, मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर हम देखें मेजॉरिटी ट्रेड हुआ इस जोन के अंदर, माफ कीजिएगा इस जोन के अंदर, तो ये पूरी अगर आप जोन देखेंगे 180 पॉइंट की जोन थी जिसपे मार्केट ने तकरीबन यहाँ पर अपना सारा दिन ट्रेडिंग की। इतनी टाइट जोन के अंदर मार्केट में पॉइंट निकालना बहुत ही मुश्किल बात हो जाती है, क्योंकि जैसे कि ये कैंडल आप देखें, ये कैंडल देखें, ये कैंडल देखें, ये इतनी इतनी बड़ी कैंडल्स अगर एक एक सौ, डेढ़ डेढ़ सौ पॉइंट की बन रही हैं, इसी कैंडल में अगर कोई बैठ गया तो बैठ गया, अदरवाइज बहुत डिफिकल्ट हो जाता है मार्केट के लिए ट्रेड करना। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मार्केट ने अपनी पूरी स्ट्रेंथ, पूरी की पूरी स्ट्रेंथ मार्केट ने अपनी गैप अप में यहाँ पर कंप्लीट कर दी। अब कल क्या हो सकता है? अब कल दोस्तों मार्केट के अंदर अगर अभी इस टाइम पर ग्लोबल सिनेरियो की बात करें तो जो डाउ जोन्स है वो तकरीबन 200 पॉइंट प्लस है, और अगर आप नैस्डैक की बात करेंगे तो नैस्डैक इस टाइम पर 80 पॉइंट प्लस चल रहा है। लेकिन आपको याद ये रखना है कि सुबह डाउ जोन्स का फ्यूचर जब हमारा Bank Nifty प्लस में था 400 पॉइंट, तब डीजीआई का फ्यूचर मतलब कि जो यूएस 30 है वो तकरीबन वहाँ 500 पॉइंट प्लस में था उस टाइम पर। तो इस अकॉर्डिंगली यहाँ पर ग्लोबल सिनेरियोज में डिक्लाइन आया है। तो यहाँ कल मार्केट के अंदर जो सेंटिमेंट्स हैं इस टाइम पर वो हल्के फुल्के नेगेटिव बने हुए हैं, नेगेटिव है मार्केट में। डॉलर इंडेक्स ने राइज किया है और यहाँ पर एशियन मार्केट्स, माफ़ कीजिएगा, बाकी मार्केट्स में भी यहाँ पर एक अपने डे के हाई से गिरावट देखने को ही मिली है। तो Bank Nifty में कल आप यहाँ पर कम से कम एक 150 पॉइंट से लेकर 200 पॉइंट्स तक का गैप डाउन देखने को एक्सपेक्ट कर सकते हो मार्केट में। मतलब कल मार्केट आपको 40,100 इस लेवल के आसपास कहीं पे ओपनिंग देती हुई नजर आ सकती है। अब दोस्तों अगर इस लेवल पर मार्केट ओपन देती है 40,111 या 40,100 के आसपास, तो हमारा सिनेरियो क्या रहेगा दोस्तों? फिर हम देखेंगे कि मार्केट के अंदर अगर यहाँ गैप डाउन होने के बाद मार्केट अगर इस लेवल के नीचे निकलती है, मतलब कि 40,111 के नीचे ही निकलती है, क्योंकि इसने अपने डे का लो ब्रेक कर दिया होगा जो कि ये था प्रीवियस डे लो पीडीएल, तो मार्केट यहाँ पे वीक हो जाएगी। तो यहाँ से डेफिनेटली एक पुट की पोजीशन बनानी बन जाएगी और जो आपके टारगेट्स रहेंगे नीचे की तरफ, वो पहला टारगेट Bank Nifty में 40,050 का और दूसरा दूसरा टारगेट 39,900 तक का पीएन में आपको देखने को मिल सकता है। सो 40,111 के नीचे आप एक पुट की पोजीशन बना सकते हैं, टारगेट आपका 40,050 और 39,900 तक के भी रह सकते हैं। अब अगर मार्केट में गैप डाउन होने के बाद मार्केट यहाँ से एक पुल बैक लेने की कोशिश करता है तो आपको कॉल की पोजीशन तब बनानी है जब मार्केट इस लेवल 40,190 इसके ऊपर अगर निकलने की कोशिश करे तभी हम यहाँ पर कॉल की पोजीशन बनाएंगे। और टारगेट्स दोस्तों जो आपके यहाँ पे होने वाले हैं Bank Nifty के अंदर, वो पहला टारगेट आपका ऊपर की तरफ 40,275 और 40,325, ये दो टारगेट आपको Bank Nifty में देखने को मिल जाएंगे अगर 40,190 के ऊपर मार्केट निकलती है तो। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो और जैसे ही मैं वीडियो लेके आऊँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। लाइव स्ट्रीम को ज़रूर देखते रहें because उसके अंदर जो मैं लेवल्स मार्क करता हूँ आप उसका डेफिनेटली भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, thank you and bye bye.